Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर कर रही हूँ। जशन की विंटर हेयर केयर रूटीन की वीडियो शेयर करूँगी, जिसमें hair wash, towel drying, hair pack, oiling, जूड़ा पूरी उसकी रूटीन आपके साथ शेयर करूँगी कि विंटर में मैं उसके बालों की केयर कैसे करती हूँ। जशन के बाल बहुत ही ज़्यादा लंबे हैं तो उसके बालों की हम बहुत ही अच्छी केयर करते हैं। आज की वीडियो में मैं पूरा honest winter hair care routine आपके साथ शेयर करूँगी, जिसमें Oiling सब कुछ मैंने ऐड किया है। होप गाइज आपके लिए ये वाली वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो, क्योंकि अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है या फिर आपको हेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इस तरह से अपनी हेयर केयर रूटीन कीजिए तो आपके बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे बन सकते हैं। तो गाइस, सबसे पहले तो हम जशन के बालों पर दही लगाते हैं। दही लगाने से डैंड्रफ नहीं होता है। गर्मियों में ना जशन को मैं गर्म पानी से Hair wash करवाती हूँ, क्योंकि जशन के बाल बहुत ही ज़्यादा लंबे हैं। आप सबको पता है कि जशन के बालों की लेंथ बहुत ही ज़्यादा लंबी है। तो विंटर में ना उसे मैं थोड़े गर्म पानी से ही Hair wash करवाती हूँ। गर्म पानी से नहाने से डैंड्रफ की भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। तो ऐसे में ना मैं उसके बालों पर दही सबसे पहले लगाती हूँ। बहुत ज़्यादा ठंडा दही आपको बालों पर नहीं लगाना है, इससे आपको कोल्ड भी हो सकता है। इसीलिए दही नॉर्मल होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए। फ्रिज में नहीं रखना आपको दही में, दही को दही को आप बाहर ही रखिए। तो अगर आपका दही दो या तीन दिन पुराना है तब भी आप उसे बालों पर लगा सकते हैं, उससे डैंड्रफ आपके बालों में बिल्कुल भी नहीं रहेगा। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं जशन के बालों पर दही लगा रही हूँ। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा लेमन भी ऐड कर सकते हैं। इससे डैंड्रफ की प्रॉब्लम, ईचिंग की प्रॉब्लम, स्कैल्प इन्फेक्शन ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दही लगाने के बाद अब मुझे जशन को Hair wash करवाना है। तो शैम्पू को मैंने पानी में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। इसी तरह से मैं जशन के बालों पर शैम्पू का यूज़ करती हूँ। इससे बालों पर जो शैम्पू के थोड़े बहुत केमिकल्स होते हैं ना, वो बिल्कुल भी असर नहीं करते हैं। आयूर शैम्पू मैंने यूज़ किया है, आप देख सकते हैं कितना अच्छा लेदर कर रहा है। जशन के बालों पर मुझे दो से तीन बार शैम्पू करना पड़ता है, क्योंकि उसके बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा लंबी है और वीक में एक बार मैं उसे Hair wash करवाती हूँ। तो अच्छी तरह से मैं उसके बाल पर, बालों पर शैम्पू लगाती हूँ ताकि उसके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएँ। अच्छी तरह से मैंने उसके बालों पर पानी डाला है ताकि सारा शैम्पू बालों में से निकल जाए। जशन के बालों की हम बहुत ही अच्छी केयर करते हैं, बहुत ही अच्छी उसकी रूटीन है, जिस वजह से उसके बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं, काफ़ी हेल्दी हैं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग बाल हैं उसके। उसे hair fall, dandruff, itching, scalp infection ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप ऐसे बाल पाना चाहते हैं तो आपको अपने बालों की बहुत अच्छी केयर करनी पड़ेगी, अपने बालों का ख़ास ध्यान रखना पड़ेगा।
आप उसके बालों की लेंथ देख सकते हैं कि दिन बर दिन उसके बालों की लेंथ और भी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है। अगर आप उसकी पहले की वीडियोस देखेंगे उसके अकॉर्डिंग अब उसके बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। तो उसके बाद जशन के बालों पर मैं थोड़ी सी टावल ड्राइंग करती हूँ ताकि थोड़ा बहुत जो पानी है वो बालों में से निकल जाए। बहुत ज़्यादा टावल ड्राइंग मैं उसके बालों पर नहीं करती हूँ, नेचुरली उसके बालों को एयर ड्राई होने देती हूँ। उसके बालों को एयर ड्राई होने में कम से कम तीन से चार घंटे तो आराम से लग जाते हैं। आप उसके बाल देख सकते हैं कि बिल्कुल वेट उसके बाल हैं। इसके बाद ना नेचुरली मैं उसके बालों को एयर ड्राई होने देती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि उसके बाल अब अच्छी तरह से सूख चुकी हैं। धूप में वो आ, मतलब छत पे चला जाता है और उसके बाल अच्छी तरह से जब सूख जाते हैं ना तब हम उसके बालों पर Oiling करते हैं। मस्टर्ड ऑयल, पैराशूट ऑयल, आंवला ऑयल, ये तीन ऑयल मैं उसके बालों पर यूज़ करती हूँ। जो भी आ, मुझे सीज़न के अकॉर्डिंग मैं उसके बालों पर ऑयल यूज़ करती हूँ। इसके अलावा कोई भी मैंने महंगा ऑयल या कोई भी ऐसा ऑयल मैंने उसके बालों पर कभी भी यूज़ नहीं किया है। सिर्फ मस्टर्ड ऑयल मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आप देख सकते हैं कि उसके बाल बिल्कुल अच्छी तरह से ड्राई हो चुके हैं। अब इसके बाद मुझे उसके बालों पर Oiling करनी है। मस्टर्ड ऑयल मैं उसके बालों पर लगा रही हूँ। Oiling आपको तभी करनी चाहिए जब आपके बाल बिल्कुल अच्छी तरह से सूख जाएं, आपको ड्रायर का यूज़ नहीं करना है। जब आपके बाल अच्छी तरह से सूख जाएं उसके बाद आपको अपने बालों पर Oiling करनी है। आप देख सकते हैं कि उसके बाल कितने ज़्यादा हैवी हैं, इतने ज़्यादा उसके हैवी बाल हैं कि Oiling जब हम जब तक हम उसके बालों पर Oiling नहीं करते हैं उसके बाल बिल्कुल भी हाथ में नहीं आते हैं। हैवी हेयर Oiling हमें उसके बालों पर करनी पड़ती है क्योंकि उसके बाल बहुत ही ज़्यादा हैवी है, उसके बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग हेल्दी बाल है उसके। काफ़ी ज़्यादा मुझे उसके बालों पर ऑयल Oiling करनी पड़ती है, लेंथ पर, स्कैल्प पर। एक तरह से हैवी हेयर Oiling ही मैं उसके बालों पर करती हूँ। Oiling करने के बाद मुझे टेंगल्स को रिमूव करना पड़ता है। सबसे मुश्किल जो टास्क है वो यही है कि मुझे उसके बालों पर टेंगल्स रिमूव करने में बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होती है। तो अगर आप अपने बालों को लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी बनाना चाहते हैं तो उसके लिए अपने बालों की एक्स्ट्रा केयर कीजिए। बालों की अगर आप एक्स्ट्रा केयर करेंगे तो आपके बालों पर कोई भी किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी। आपके बाल काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी रहेंगे। तो देखिए टेंगल्स रिमूव करने के बाद मैंने जशन के ब्रेड बनाई है, मैंने जशन के जूड़ा किया है। रूटीन में उसके बाल मैं कवर करके रखती हूँ, जूड़ा करके रखती हूँ, पटका उसके उसे वेयर करके रखती हूँ। यही जशन की विंटर हेयर केयर रूटीन है। जशन विंटर में इसी तरह से अपने बालों की केयर करता है। तो अगर आप अपने बालों की अच्छी केयर करेंगे तो आपके बालों को कोई भी किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा। आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने उसके ब्रेड बनाई है। इसके बाद मुझे जूड़ा करना है और उसे पटका वेयर करना है। जशन की ब्रेड आप देख सकते हैं कि काफ़ी मोटी वाली उसकी ब्रेड होती है। शुरू से ही मैं उसके बालों की इस तरह से केयर करती हूँ, जिस वजह से उसके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं। होप गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। Thanks for watching.